आई आज हम सिखेंगे तिन टीप्स एंड ट्रिक्स जो की बहुत ही बहुत धरीन टीप्स एंड ट्रिक्स है आपको एकशल में काम करते समय बहुत ही यूजफुल है तो चली देखते हैं हेलो दोस्त मेरा नाव है कुंदन कुमार और आपका स्वागत है अपने चैनल आइमस कंप्यूटर एजूकेशन में तो मेरा पहला टिप्स है इंसर्ट रो एंड कॉलंग विदाउट इंसर्ट ओप्शन चली देखते हैं आते हैं एक सब्सक्राव पर तोẹट ने रॉफे करना है courtesy आपको यहां पर कुछी नहीं करना है आपको यहां पर इस पूरे रो सेलेट ना है और फेशन को फ्रेशवकरिक करना है geenज ही लोग करना है shift को hold रखना है इस वाले option पे लाना है और यहां आने के बाद आपको mouse को नीचे की तरफ लेना है नीचे के तरफ लेने पर आपको भी shift को छोड़ना नहीं है shift को press करके रखना है और आपको जितना row insert करना है वहां तक ले लिजिए और mouse को left click छोड़ दिजिए और उसके बाद shift छोड़े तो देखिए यहां पे row insert हो गया अगर आपको column insert करना हो तो आप इसको लिजिए column को ले लिए select किए और shift के साथ इस पर आएंगे आपको जितना column लेना है वहां तक ले ले लिजिए और उसके बाद आपका column insert हो गया आए चलते हैं second tips and trick में तो second tips and trick है आपका कि without merge किये हुए center में लाना तो चलिए कुछ देख लेते हैं यहां पे क्या करना है है select करेंगे और इसके मर्ज में जो कमिशन लिखा हुआ है इस cell में लिखा हुआ ठीक है तो इस कमिशन को आपको center में करना है इतना दूर select करेंगे और select करना के बाद आपको क्या करना है control plus one प्रेस करना उसके बाद आपको आना है element में और यहां पर horizontal वाले section पर आपको इसके नीचे दिखेगा आपको center across selection उसके बाद यहां से okay करने तो देखिए आगें commission बाकी सब अलग अलग है without merging का दिख रहा है तो चलिए आईए थर्ट टिप्स अंट्रिक दखते हैं कि खट्टी संट्रिक क्या है यहां पर आपको जब आपके पास बहुत बारा data रहता है तो आप क्या करते हैं जैसे उपर ले जा रहे हैं तो पता नहीं चल रहा है कि serial number है या name है या या यह माउंट है क्या बहुत सारा अगर आपके पास और भी लॉंग डाटा रहे है तो दिखेगा नहीं आपको सिर्फ है कीबोर्ड से प्रेस कीजिए Ctrl-Shift-L तो देखे फिल्टर हड़ जाएगा लेकिन उपर देखे serial, name, name, cell mount, commission दिखा रहा है तो है ना बैतरीन अगर मेरा tips and trick अच्छा लगे तो वीडियो को like और share जरूर कीजिएगा और हमारे चैनल को subscribe जरूर करें धन्यवाद